नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका DRISHTI IAS के news on map world programme में। मैं हूं केवल आपके सामने। आज हम बात करने वाले हैं बीते एक सप्ताह में दुनिया भर में रही चर्चा में जो जगहें थीं उन पर मानचित्र पर आधारित प्रश्नों पर। तो ये मानचित्र पर आधारित प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि आजकल परीक्षाओं में चाहे वह UPSC हो, चाहे स्टेट पीसीएस हो या कोई भी हो, मानचित्र पर आधारित प्रश्न बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं। तो एक एक करके शुरू करते हैं। बीते सप्ताह हमने जो आपको सवाल दिया था वहीं से शुरू करते हैं। ये सवाल है, निम्नलिखित द्वीपीय देशों को उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो ये जितने भी देश हैं वो किस प्रकार के देश हैं वो स्पष्ट हो गया, ये देश हैं द्वीपीय देश। अब हमें उत्तर से दक्षिण की तरफ जाना है, यानी कि हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ना होगा। सेशल्स, मालदीव, मॉरिशस, कोमोरोस, और ये हमारे पास चार विकल्प हैं, इन्हीं में से एक कोई सही है। तो चलिए नक्शे पर देखते हैं। नक्शे पर ये सारे द्वीपीय देश हमें हिंद महासागर और उसके विस्तार क्षेत्र में देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि हम भारत के दक्षिण की तरफ बढ़ें तो हमें मालदीव मिल जाएगा। अब ये मालदीव भारत के दक्षिण में है, लेकिन जो बाकी देश हैं उनके तुलना में यह उत्तर में है। तो इसके मालदीव के अगर हम दक्षिण में और आगे बढ़ें तो हमें सेशल्स मिल जाएगा, और सेशल्स के और दक्षिण में बढ़ें तो कोमोरोस मिल जाएगा, और कोमोरोस के थोड़ा और दक्षिण में बढ़ें तो हमें मॉरिशस मिल जाएगा। मतलब अक्षांशीय स्थिति जो है वह नीचे की तरफ यानी कि दक्षिण की तरफ जा रही है। भले ये पूर्व की तरफ है, लेकिन ये फिर पूर्व या पश्चिम बोल सकते हैं, लेकिन उत्तर से दक्षिण में हमें इस प्रकार से ही देखना होगा। तो ऐसी स्थिति में मालदीव, फिर उसके बाद सेशल्स, फिर उसके बाद कोमोरोस, फिर उसके बाद मॉरिशस। और ये द्वीपीय देश है, आप देखिए यही क्रम, Maldives, Seychelles, Comoros, Mauritius. Maldives दो नंबर पे है, सेशल्स एक नंबर पे है, कोमोरोस चार नंबर पे है, और उसके बाद मॉरिशस तीन। तो दो एक चार तीन कौन सा है? डी हमारा सही जवाब है। चलिए अब अगले सवाल पे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले एक जरूरी सूचना। सूचना क्या है कि जितने भी DRISHTI IAS के सेंटर हैं उन सभी सेंटरों में जीएस का फाउंडेशन बैच शुरू है और एडमिशन यानी कि शुरू हो चुका है। तो एडमिशन अगर शुरू है तो जो भी आपको जानकारी चाहिए बैच के बारे में, अगर आप चाहते हैं तो आप चाहें तो नियरेस्ट सेंटर में जहां भी एडमिशन लेना है, अगर दिल्ली में करोल बाग में लेना है या फिर उत्तर प्रदेश में प्रयागराज में लेना है या फिर लखनऊ में लेना है या इंदौर में लेना है या जयपुर में लेना है, तो देखिए सामान्य अध्ययन फाउंडेशन बैच जो है करोल बाग में, इसके लिए आप एडमिशन लेने के लिए पूछ सकते हैं सेंटर में जाके, या प्रयागराज में जीएस फाउंडेशन बैच के लिए तीन अक्टूबर से अभी हाल ही में शुरू हुआ है, बीते दिन एडमिशन शुरू है। और इसके बाद आईएएस जीएस फाउंडेशन बैच, यहाँ पर भी एडमिशन शुरू है। फिर उसके अलावा देखें तो लखनऊ में भी अठारह अक्टूबर से UPSC जीएस फाउंडेशन बैच शुरू है और इंदौर में भी फाउंडेशन बैच के लिए एडमिशन शुरू है। तो सब जगह एडमिशन शुरू है, जो भी जानकारी चाहिए आप सेंटर में जाएं। लेकिन अगर आप जा नहीं सकते हैं और आपको चाहिए कि आप यह जानकारी कॉल करके हासिल कर लें। तो आपको एक मैं नंबर देता हूं, वो नंबर आप सेव कर लीजिए, eight eight seven five zero one, eight seven five zero one. ये नंबर सेव करके रखिए, जब भी आपको कॉल करना हो इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। अब बात आती है, आगे बढ़ते हैं हमारे सवाल पे कि लेबनान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब देखिए आप कि अभी हाल ही में हिजबुल्लाह के ठिकानों पर इजराइल ने एयर स्ट्राइक की और इसी दरमियान ईरान ने भी हमला किया, कहां पर? इजराइल में। और अब बहुत ज्यादा गहमा गहमी का माहौल हो गया है और ऐसे में लोग आशंका व्यक्त कर रहे हैं कि अगर ईरान और इजराइल सीधे तौर पर लड़ना शुरू कर देंगे तो तृतीय विश्व युद्ध की नींव भी देखने को मिल जाएगी। तो क्या ये वही नींव है या फिर यह आने वाला युद्ध जिसका लोग अंदाजा लगा रहे हैं वो टल जाएगा? तो आने वाले समय में होगा, लेकिन अभी हमें तो परीक्षा के हिसाब से ये देखना है कि वो कौन से क्षेत्र हैं जिनके बारे में हमें पता रहे। तो लेबनान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह पश्चिम एशिया के लेवेंट क्षेत्र का एक देश है जिसकी राजधानी बेरूत है। मतलब एक पश्चिम एशिया में एक क्षेत्र है लेवेंट और वहां पर एक देश है लेबनान और उसकी राजधानी बेरूत। फिर इसकी सीमा उत्तर और पूर्व में सीरिया, दक्षिण में इजराइल तथा पश्चिम में भूमध्य सागर से लगती है। कौन सा या से कथन सही है या है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। अब यहां पे देखिए, ये जो पूरा आप ऑरेंज कलर में क्षेत्र देख रहे हैं ये पूरा लेवेंट क्षेत्र है, पश्चिम एशिया का है। आप देखें तो इराक से भी हमें और पश्चिम में जाना पड़ेगा। अब पश्चिम एशिया में यह जो लेवेंट क्षेत्र है यहां पर सिर्फ लेबनान नहीं है, लेबनान तो यहां पे है। आप देखें तो ये सीरिया भी है, जॉर्डन भी दिखाई देगा, इजराइल भी दिखाई देगा, साइप्रस भी दिखाई देगा जो भूमध्य सागर में है। लेकिन हमें यह देखना है यहाँ पे कि जो लेबनान है वो है कि नहीं है और उसकी राजधानी बेरूत है कि नहीं। तो लेबनान यहाँ पे है, इसी क्षेत्र में आता है और इसकी राजधानी क्या है? बेरूत है। इसकी राजधानी बेरूत यहां पर है लेबनान। अब उसके बाद देखिए, पहला वाला तो सही है, इसकी सीमा उत्तर और पूर्व में सीरिया, दक्षिण में इजराइल तथा पश्चिम में भूमध्य सागर से लगती है। क्या ये बात सही है? हम एक एक करके देख लेते हैं। उत्तर और पूर्व में सीरिया, चलिए ये है लेबनान और इसके उत्तर में सीरिया है और पूर्व में सीरिया है। फिर उसके बाद दक्षिण में इजराइल, क्या ऐसा है? अब ये है लेबनान, इसके दक्षिण में ये वाला जो क्षेत्र है, ये नीचे तक का क्षेत्र विस्तार, ये इजराइल वाला है। फिर उसके बाद आगे देखें तो पश्चिम में भूमध्य सागर से लगती है। तो ये जो पश्चिम का क्षेत्र है ब्लू कलर में, ये सारा भूमध्य सागर का है। इसी को आप पास से भी देख सकते हैं। सीरिया को आप देख लें तो उत्तर और पूर्व में है, ठीक है। दक्षिण में ये देखें तो ये इजराइल है और पश्चिम में देखें तो ये भूमध्य सागर है। तो दूसरी और पहली दोनों ही बातें अगर सही हैं और पूछ रहा है कौन सा ऐसे कथन सही है, तो आप कहेंगे एक और दो दोनों, यानी कि सी यहां पे सही जवाब होगा। स्पष्ट है? चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल है, Tuvalu के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, पहला कथन है, यह पश्चिम मध्य प्रशांत महासागर में हवाई और ऑस्ट्रेलिया के मध्य अवस्थित देश है। दूसरा है, इसकी राजधानी फुनाफुटी है, जो तीन मुख्य द्वीप नानुमांगा, न्यू ताऊ और न्यूलकिता से मिलकर बनी है। अब आपको बताना है इनमें से कौन सा सही नहीं है या कौन से सही नहीं है, है या हैं। तो केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक और ना ही दो। कौन सा सही नहीं है? नहीं है का मतलब क्या है कि कौन सा गलत है, ये बताना। इनमें से कौन सा गलत कथन गलत है, पहला वाला या दूसरा वाला? चलिए देखते हैं। यह पश्चिम मध्य प्रशांत महासागर में हवाई और ऑस्ट्रेलिया के मध्य अवस्थित देश है। चलिए आप देखिए, आप ये देखिए हवाई है, यूएसए के पश्चिम की तरफ हम आए, हवाई दिखा हमें पैसिफिक ओशियन में। अब ये देखिए ऑस्ट्रेलिया है, ये ऑस्ट्रेलिया है, दूसरे नक्शे पर देखें, और इस तरफ आपने देखा था हवाई है। अब इस तरफ बाहर की तरफ देखें तो यहाँ पे आप जो देख सकते हैं हवाई है और ये ऑस्ट्रेलिया है, और इनके बीच में ही कहाँ पे आप देखें तो ये Tuvalu है। अब Tuvalu यह जो बीच में है, इसकी राजधानी जो है यह भी स्पष्ट हो जाए कि इसकी राजधानी क्या है, फुनाफुटी है। लेकिन फुनाफुटी तो चलिए इसकी राजधानी है, लेकिन अभी जो अन्य द्वीपों के नाम आए हैं, देखिए फुनाफुटी आपको मिल जाएगी, ये है उसकी राजधानी, ये उसके द्वीप हैं Tuvalu के। अब यहाँ पे देखिए ये है किस महासागर में, साउथ पैसिफिक ओशियन में। अब साउथ पैसिफिक ओशियन में आता है ये। अब उसके बाद देखें दूसरा स्टेटमेंट, पहला वाला तो सही था, दूसरे वाले में फुनाफुटी हमें मिल गया है, आधा सही है। ये तीन है क्या, नानूमांगा, न्यू ताऊ और न्यूलकिता। नानूमांगा को देखते हैं सबसे पहले, नानूमांगा, न्यू ताऊ और न्यू किता सारे ही हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि पहला और दूसरा दोनों ही सही है, पूछ रहा है कौन सा गलत है, सही नहीं है कौन सा, ये पूछ रहा है। तो इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो गलत है या सही नहीं है, तो डी हो गया हमारा, ठीक है, ना तो एक और ना ही दो। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आर्कटिक क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, आर्कटिक क्षेत्र में आर्कटिक महासागर और कनाडा, इंडोनेशिया, रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका, नॉर्वे और ग्रीनलैंड सहित कई देशों के हिस्से शामिल हैं। फिर दूसरा है, आर्कटिक क्षेत्र में भारत की भागीदारी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर के साथ 1920 से चली आ रही है। फिर तीसरा है, 2007 में भारत ने आर्कटिक सूक्ष्म जीव विज्ञान, वायुमंडलीय विज्ञान और भूविज्ञान की जांच के लिए अपना पहला अनुसंधान मिशन शुरू किया था। हमें क्या बताना है, कितने कथन इसमें सही है या हैं। अब देखिए पहला वाला देखिए, आर्कटिक क्षेत्र में आर्कटिक महासागर और कनाडा, इंडोनेशिया, रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका, नॉर्वे और ग्रीनलैंड सहित देश हैं, कई देश हैं। क्या ये सारे हैं? जितने नाम स्पष्ट हैं पहले तो वो तो हमें दिख ही जाए। तो आर्कटिक क्षेत्र देखिए है कहाँ? नॉर्थ पोल में हम देखें, नॉर्थ पोल में ये पूरा आर्कटिक क्षेत्र का सर्कल है, आर्कटिक सर्कल। अब आपसे एक सवाल है कि आर्कटिक सर्कल जो है वो कितने डिग्री का है, कितने डिग्री अक्षांश से शुरू होता है? अगर आप इसका सवाल का जवाब आपको पता है तो कमेंट करके बताइएगा, लेकिन अभी चलिए यहाँ पे देखते हैं। अब इस आर्कटिक सर्कल में देखिए देश कौन-कौन से हैं। एक तो ये ग्रीनलैंड दिखाई देता है जिस पर प्रशासन किसका है, डेनमार्क का है, कनाडा है और ये यूएसए है, अलास्का वाला क्षेत्र है, फिर ये रशिया वाला क्षेत्र है, फिनलैंड है, Sweden है, आइसलैंड है। लेकिन आप देखें यहां पर इंडोनेशिया एक ऐसा नाम है जो आपको दिखाई नहीं देगा। और इंडोनेशिया कैसे दिखाई देगा? इंडोनेशिया तो एकदम अलग ही दिशा में है। तो ऐसी स्थिति में पहला वाला गलत हो गया, बाकी अब चेक करने की जरूरत नहीं है। अगर कहीं भी गलती मिल जाए तो वहीं पर रुक जाइए। फिर उसके बाद आर्कटिक क्षेत्र में भारत की भागीदारी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर के साथ 1920 से चल रही है। तो आर्कटिक क्षेत्र में भारत की भागीदारी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से नहीं, स्वालबार्ड, स्वालबार्ड की संधि, और ये दो हज़ार बीस, उन्नीस सौ बीस से ही चल रही है, वर्ष सही है, लेकिन वो संधि कौन सी है? स्वालबार्ड, मॉन्ट्रियल नहीं है, इसी वजह से ये भी गलत है। फिर तीसरा वाला 2007 में भारत ने आर्कटिक सूक्ष्म जीव विज्ञान, वायुमंडलीय विज्ञान और भूविज्ञान की जांच के लिए अपना पहला अनुसंधान मिशन शुरू किया था। तो आर्कटिक क्षेत्र में भारत का पहला अनुसंधान मिशन तथ्यात्मक रूप से 2007 में ही शुरू हुआ था। तो ये जानकारी तो बिल्कुल सही है, लेकिन जो पहला है वहां पे इंडोनेशिया की वजह से गलत हो गया और दूसरा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की वजह से। तो कितने कथन सत्य हैं? केवल एक, यहाँ पे होगा ए हमारा जवाब। अगले सवाल की तरफ आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सिनाई स्थल संधि का एक उदाहरण है। Timsah झील ग्रेट बिटर लेक के दक्षिण में स्थित है। फिर उसके बाद स्वेज की खाड़ी एशिया और अफ्रीका के प्राकृतिक विभाजक मानी जाती है। आपको बताना है कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या है। केवल एक और तीन, बी केवल दो, सी एक और दो और तीन और डी है केवल तीन। अब देखिए एक एक करके देखते हैं। हमें पता होना चाहिए सिनाई क्या है, स्थल संधि क्या है, तिमसा झील कहाँ पे है, ग्रेट बिटर लेक कहाँ पे है, स्वेज की खाड़ी कहाँ है एशिया में और एशिया अफ्रीका की स्थिति क्या है। ये सारी चीजें बहुत अलग अलग जगह नहीं है, ये मैप में एक ही जगह के आसपास समझ में आ जाएंगी कितनी बात सही है कितनी गलत है, अगर हमें वो मैप को हमने देखा है कई बार। तो मैप में ना हर बार आप देखेंगे तो कुछ ना कुछ आपको नया मिलेगा। ये वही क्षेत्र है, आप देखिए इसराइल का है, कुछ देर पहले भी हम देख रहे थे, इसके थोड़ा उत्तर में हम थे अभी लेबनान के संदर्भ में। अब देखिए थोड़ी सी आप नीचे आ जाइए, दक्षिण में आ जाइए। अब देखिए यहाँ पे ये है इजिप्ट का क्षेत्र जिसको हम बोलते हैं सिनाई, इसी को हम बोलते हैं सिनाई प्रायद्वीप। अब ये सिनाई प्रायद्वीप में आप देखें तो एक तरफ आपको क्या दिखाई देगा, मेडिटेरियन सी, और एक तरफ आपको दिखाई देगा रेड सी, और इन्हीं के बीच में ये है। अब एक तरफ से देखें, सिनाई स्थल संधि का उदाहरण है। ये तो दो अलग-अलग वाटर बॉडी को अलग कर रही है, लेकिन जोड़ किसको रहा है, स्थल संधि। आप देखें तो एक तरफ देखिए ये इजराइल है और दूसरी तरफ आप देखें तो मिस्र का जो मुख्य मेनलैंड है वो भी है। तो ये तथ्यात्मक रूप से जानकारी तो सही है, लेकिन तिमसाह झील, जिसको Lake Timsah बोलते हैं, ग्रेट बिटर लेक के दक्षिण में स्थित है। अब इसको देखना है, तिमसाह झील देखिए सबसे पहले है कहां पे। तिमसाह झील को आपको देखने के लिए आपको यहां आना पड़ेगा। अब देखिए जब आप आगे बढ़ते हैं, किससे, गल्फ ऑफ स्वेज से स्वेज नहर की तरफ आगे बढ़ेंगे, तो गल्फ ऑफ स्वेज से स्वेज नहर की तरफ आगे बढ़ेंगे तो आप देखें लिटिल बिटर लेक मिलेगा, फिर थोड़ा सा और उत्तर में जाएंगे तो ग्रेट बिटर लेक मिलेगा, फिर और उत्तर में जाएंगे तो Lake Timsah मिलेगा। Lake Timsah मिल गया। अब जुड़ा हुआ स्टेटमेंट देखिए, Lake Timsah जो है ग्रेट बिटर लेक के दक्षिण में है। तो ग्रेट बिटर लेक कहाँ है? ग्रेट बिटर लेक ये है। इसके दक्षिण का मतलब इधर कहीं होना चाहिए था, पर इधर तो लिटिल बिटर है। ग्रेट बिटर लेक के उत्तर में है Lake Timsah, और ग्रेट बिटर लेक के दक्षिण में बोल रहा है। होना यहाँ पे क्या चाहिए, उत्तर, इसीलिए गलत है। ठीक है, अब आगे देखिए, स्वेज की खाड़ी एशिया और अफ्रीका की प्राकृतिक विभाजक मानी जाती है। स्वेज की खाड़ी के बारे में कह रहा है, तो क्या ऐसा है? अब देखिए स्वेज की खाड़ी आप देखें तो ये गल्फ ऑफ स्वेज, ठीक है। अब इसके बारे में क्या कह रहा है, एशिया और अफ्रीका के प्राकृतिक विभाजक। जो एशिया महाद्वीप है और जो अफ्रीका महाद्वीप है, कहीं पे तो उसकी सीमा निर्धारित होगी ना। तो आप देखिए तो ये सऊदी अरेबिया, जॉर्डन, इजराइल, ये सारा एशिया का ही पार्ट है, हम पढ़ते आ रहे हैं। अब इसको विभाजक इस तरह से माना जाता है कि यह जो क्षेत्र है इसके पश्चिम का या अफ्रीका का क्षेत्र माना जाता है, तो ये विभाजक के रूप में काम आता है। कौन सा? ये जो बीच का रास्ता बचता है, क्या? गल्फ ऑफ स्वेज। तो गल्फ ऑफ स्वेज के जो पश्चिम में है ये अफ्रीका का है और इसके जो पूर्व में है वो हम कह सकते हैं एशिया का है। तो ये विभाजक के रूप में यह बात जानकारी सही। कौन सा गलत है इसमें? दूसरा वाला गलत है। और पूछा उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही नहीं है, यानी कि कौन सा गलत है, तो केवल दो, यानी कि उत्तर हो गया बी। तो जवाब में हम पहुंच गए हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फिलीपींस का अधिकार विस्तार उन्हीं देशांतरों के बीच है जिनके बीच चीन का विस्तार है। फिर दूसरा है, दक्षिण चीन सागर चीनी मुख्य भूमि के दक्षिण पूर्व में है, जबकि पूर्वी चीन सागर उत्तर पूर्व में। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। अब यहाँ पे सवाल को देखिए, निम्नलिखित कथनों पर जब विचार हम कर रहे हैं तो फिलीपींस का अधिकांश क्षेत्र बोल रहा है तो हमें पता होना चाहिए फिलीपींस कहाँ पे है, और बोल रहा है कि जो चीन का विस्तार है देशांतरों का उसके आसपास है, उसके अंदर ही है, उन्हीं देशांतरों के बीच है जिनके बीच चीन का विस्तार है। अब देखिए चीन के देशांतर का विस्तार आप कहाँ से देखते हैं, ये चीन है। अब देशांतर देखिए यहाँ से ये जो वाला देशांतर है पचहत्तर डिग्री ईस्ट देशांतर, ठीक है, लगभग, मतलब एग्जैक्टली नहीं पर आप मोटा मोटा भी अंदाजा लगाएँ तो ये हमें दिखाई देता है। और आगे बढ़े तो ये 135 डिग्री ईस्ट मोटा मोटा आप ये मान लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमें देखना है कि फिलीपींस क्या इसी के अंदर आता है कि नहीं आता है। तो देखिए फिलीपींस ये है, तो इसका मतलब क्या हो गया, इस फिलीपींस का विस्तार चीन के देशांतर जो विस्तार चीन के लिए हैं उन्हीं के अंतर्गत आ रहा है, यानी कि ये स्टेटमेंट सही है। फिर दूसरा देखिए, दक्षिण चीन सागर चीनी मुख्य भूमि के दक्षिण पूर्व में है, क्या ऐसा है? अब देखिए यह है South China Sea, दिख रहा है South China Sea, इसके बारे में बोल रहा है कि यह चीनी मुख्य भूमि के दक्षिण पूर्व में है। तो आप खुद से देखिए जो चीनी मुख्य भूमि है, ऐसे अगर हम एक ऐसे लाइन खींचे दो तरफ से, अब हम डायरेक्शन इसका डिसाइड करें तो ये क्या कहलाएगा, ये साउथ ईस्ट कहलाएगा। तो ऐसी स्थिति में क्या ये बात सही है? साउथ ईस्ट दक्षिण पूर्व में है, बिल्कुल सही है। लेकिन पूर्वी चीन सागर के संदर्भ में देखें तो पूर्वी चीन सागर उत्तर पूर्व में बोलता है। तो आप देखें यह है ईस्ट चाइना सी, चलिए इसको फिर से मिटा दिए, ये ईस्ट चाइना सी है। अब ये ईस्ट चाइना सी उत्तर पूर्व में बोल रहा है, जबकि ये है कहाँ पे, ये तो पूर्व में है। उत्तर पूर्व तो यहाँ कहीं होना चाहिए था, पर यहाँ नहीं है, यहाँ पे है। और ये देखें अगर ऐसे लाइन खींचे तो ये साफ साफ दिखाई देगा पूर्व में है। तो ऐसी स्थिति में ये वाला इतना सा पार्ट यहाँ पे गलत हो गया, ये वाला पार्ट सही था और पहला वाला कथन तो सही था। तो ऐसे में पहला सही है, दूसरा कथन सही नहीं है। कौन से कथन सही है, कौन सा या कौन से? तो केवल एक कथन इसमें सही है, वो है ए, केवल एक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किन भू आकृतियों का संबंध Afghanistan से है? दस्त ए खश, दस्त ए मार्गो या मकरान श्रृंखला। इन तीनों को हमें देखना है और सही कूट का चुनाव करना है। अब चलिए देखते हैं, नक्शे पर आप देखें तो ये जो आप क्षेत्र देख रहे हैं ये Afghanistan का क्षेत्र है। और Afghanistan के क्षेत्र में अगर हम देखें, एक दिशा निर्धारित करें तो आप देखें तो ये कौन सा है, साउथ वेस्ट की तरफ हम देखें तो हमें क्या दिखाई देगा, दश्त ए मार्गो और दश्त ए खश। और ये है कहाँ पे, Afghanistan में।
अब उसके बाद बात आती है, एक और हमें चाहिए मकरान श्रृंखला। मकरान हमें इस नक्शे पर कहीं नहीं दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि मकरान यहाँ पे है, ये पाकिस्तान का क्षेत्र है, ये Afghanistan वाला है, और ये देखें तो ये जो क्षेत्र है ये वाला, ये है पाकिस्तान वाला, और इसके ऊपर की तरफ ये जो है Afghanistan का है। तो यहाँ तो नहीं मिला, लेकिन मकरान क्षेत्र हमें यहाँ मिलता है, मकरान रेंज पाकिस्तान में। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला तो देखिए पाकिस्तान में नहीं है, बाकी दो का संबंध Afghanistan से है, एक और दो का है। तो सही कूट है एक और दो। देखिए आप खुद सोचिए कि जब हमें शुरू में ही ये मिल गया था कि दस्त ए खश और दस्त ए मार्गो Afghanistan में है, जब हमें शुरू में ही पहले नक्शे में ये पता चल गया, तो हम अगर मान लीजिए तीसरा वाला भी होता, हम खुद सोचें अगर कि मान लीजिए हो सकता है Afghanistan में मकरान भी हो, तो क्या कोई ऐसा विकल्प है जिसमें एक दो तीन आ रहे हैं? कोई नहीं आ रहे हैं। अगर हम केवल एक कर दें तो हमें दो तो अपने आप मिल गया था, और एक और दो कर देते हैं तो ठीक है, चलो एक दो हमें मिल गया था, लेकिन केवल दो करेंगे तो एक भी तो हमें मिला था, और दो और तीन हो नहीं सकता है क्योंकि एक भी तो है। तो ऐसी स्थिति में हमें जवाब वहीं पे मिल गया था, लेकिन हम चलिए आगे बढ़ गए। अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं और एक और महत्वपूर्ण सवाल, निम्नलिखित जलराशियों पर विचार कीजिए। फिनलैंड की खाड़ी, बोथनिया की खाड़ी, आर्कटिक महासागर और नॉर्वेजियन सागर, उपर्युक्त में से कौन सा ऐसे Sweden के साथ तटरेखा साझा करता है? तो हमें पता होना चाहिए Sweden है कहाँ पे, फिर इन चारों के बारे में हम समझ पाएंगे। तो देखिए Sweden आपको मिलेगा कहाँ? यूरोप में मिलेगा। अब यूरोप में आप देखें तो आपको ये है Sweden, ये पूरा Sweden का क्षेत्र है जो लाइट येलो में है। अब आप देखें तो गल्फ ऑफ बोथनिया ये आपको इससे लगा हुआ दिखाई देता है। सबसे पहले तो ये आपको तुरंत दिख गया, चलिए एक बार ये सारे हटा देते हैं। तो गल्फ ऑफ बोथनिया तो आपको देखिए ये दिख गया और इससे लगा हुआ है Sweden से। अब बाकी भी ढूंढने हैं, फिनलैंड की खाड़ी ढूंढनी है। अब देखिए फिनलैंड की खाड़ी कहाँ है, यहाँ पे। फिनलैंड की खाड़ी अगर यहाँ पे है तो ये तो फिनलैंड है और इसके नीचे इस्टोनिया है, तो फिनलैंड की खाड़ी फिनलैंड और एस्टोनिया इससे लगी हुई है और ये रशियन फेडरेशन वाला है। तो ऐसी स्थिति में तो आप देखें तो Sweden से तो कहीं नहीं लगी, तो हमें ये हटाना पड़ेगा। फिर उसके बाद आर्कटिक महासागर, आर्कटिक महासागर तो यहाँ पे है। अब ये जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र किसका है? ये नॉर्वे का है। Sweden से ये भी नहीं लगा आर्कटिक महासागर। तो ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे, आर्कटिक महासागर को हटा देंगे। फिर नॉर्वेजियन सागर को देखें तो नॉर्वेजियन सी हमें ये दिखाई देता है और ये नॉर्वे से लगा हुआ है, ये नॉर्वे का क्षेत्र है, Sweden से नहीं लगा है। तो ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे, इसे भी हटा देंगे। अब Sweden के साथ तटरेखा कौन साझा कर रहा है इन चारों में से? सिर्फ बोथनिया की खाड़ी कर रही है। अब आप देख सकते हैं।
तो सही जवाब क्या है? सही जवाब यहाँ पे है सिर्फ दो, यानी कि केवल दो, उत्तर हो गया बी। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आज का अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। ब्रिटिश द्वीप समूह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, प्रधान मध्याह्न रेखा इसके ठीक मध्य से गुजरती है। दूसरा है, यह द्वीप समूह पूर्णतः शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। और तीसरा है, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह यहाँ के मौसम को अत्यधिक ठंड से बचाता है। आपको बताना है उपर्युक्त में से कौन सा यह से कथन सही है यह है। एक, एक और दो, बी केवल दो, सी दो और तीन, डी केवल तीन। तो आप अपने सवाल का जवाब, यानी कि इस सवाल का जवाब हमें जरूर बताइएगा, क्योंकि जब आप हमें बताते हैं, कमेंट करते हैं, बातचीत करते हैं, तो हमें और बेहतर करने की प्रेरणा मिलती है। फिलहाल के लिए इतना ही, जल्द ही मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।
Dear Viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।